इस वर्ष आमिर खान एक मात्र फिल्म सीक्रेट सूपर स्टार में दिखाए देंगे और उसमें भी उनका रूल बहुत बड़ा नहीं है इस फिल्म को चार अगस्त को प्रदर्शित करने की बाद रही गई थी इस फिल्म के ठीक एक सब्दाह बाद अक्षे कुमार की टॉयलेट एक प्रेम कथा और शारुप खान की इंतियाज अली निर्देशक वाली फिल्म रिलीस होगी यानि आमिर के फिल्म के लिए मात्र साथ दिन होंगे क्योंकि एक सब्दाह बाद दो बड़ी फिल्मों के प्रदर्शन होने के कारण आमिर के फिल्म के शो की संख्याथ बहुत कम कर दी जाएगी ये देखते हुए आमिर ने अपने फिल्म को आगे बढ़ा दिया है सीक्रिट सूपर स्टार अब दिवाली पर रिलीज होगी और इसी दिन रिलीज होने वाली फिल्म 2.0 से टकराएगी 2.0 में रजनी कांथ लीड रोल में है साथ में अक्षर कुमार खलनाई की दिखाती नज़र आएगे आमिर खान के फिल्म 2.0 के मुकाबले छोटी है लिहाजा इस भिडंद के कारण उनके फिल्म सुर्खिया बटोर लेगी वे ये भी जानते हैं कि रजनी कांथ उत्तर भारत में उतने लोगप्रिय नहीं है जितने की दक्षिन भारत में इसी दिए उत्तर भारत में उनके फिल्म दर्शक बटोर सकती है दिवाली के त्योहार का फायदा भी मिलेगा आमिर के फिल्म का बजट इतना ज्यादा नहीं है कि तक्कर से उन्हें बहुत नुक्सान उठाना पड़े